हेलो, मैं जीपी दुबे आप लोगों को ITI icon चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को आईटीआई की जो सीबीटी मोड में परीक्षा होने वाली है, ये आपका 20 दिसंबर 2021 से, तो उसमें ये आपका एआईटीटी ट्रेनीज जो एडमिटेड हैं अगस्त 2019 में जो एनुअल एग्ज़ाम दे रहे हैं, यानी कि जो स्टूडेंट 19 सेशन में एडमिशन लिए हैं, यानी 19-21 सेशन के सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं और वो all India test all India trade test दे रहे हैं, तो उनका ये हॉल टिकट आज ही जनरेट हुआ है, जिसमें कि आज मेरे बहुत सारे स्टूडेंट ने फ़ोन किया कि सर मुझे एक ही पेपर, ये थ्योरी पेपर का ही ये एग्ज़ाम हो रहा है, तो बाकी पेपर का क्यों नहीं निकला। तो बहुत सारे लड़कों ने मुझे फ़ोन किया, अतः मैं इस संबंध में एक वीडियो सोचा कि बना दूं। तो देखिए इस इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें, और जो अभी तक मेरे चैनल ITI icon को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल ITI icon को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आईटीआई की लेटेस्ट न्यूज या वीडियोस को बनाता हूं। तो आइए देखते हैं। देखिए हॉल टिकट जो जनरेट हुआ है N C V T M I S portal के द्वारा जनरेट किया गया। तो देखिए एक किसी आईटीआई का ये हॉल टिकट है, तो ये एक स्टूडेंट का नाम को ये है जिसका ये रोल नंबर है और ये नाम है। तो देखिए इसमें इसका ट्रेड कोड 442 है, यानी इलेक्ट्रीशियन एनएसक्यूएफ का है। और देखिए ये ईयर टू है, यानी सेकेंड ईयर है, और इसमें लिखता है मेन और सप्लीमेंट्री, यानी एम लिखा है, यानी मेन एग्जाम है, यानी एनुअल एग्जाम है। देखिए यहाँ पर लिखा है एनुअल और यहाँ पर एम लिखा है, एम मतलब मेन यानी एनुअल, और यहाँ सब्जेक्ट में ट्रेड थ्योरी लिखा है और डेट यहाँ 21 दिसंबर 2021 लिखा है, और एग्जाम का duration 9 A M to 11 A M लिखा है, यानी 9 बजे सुबह से 11 बजे सुबह तक। और एक एग्ज़ाम का सेंटर कोड यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये आप देखिए कि इस स्टूडेंट का एक ही सब्जेक्ट यानी ट्रेड थ्योरी का ही इसमें एग्ज़ाम का डेट दिया है, यानी कि अगला इसका एग्ज़ाम, जैसा कि अभी कुछ दिन पहले एनसीवीटी डीजीटी का एक लेटेस्ट अपडेट आया था जिसमें कहा गया था कि इस बार से सेकेंड ईयर वाले का ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का भी एग्ज़ाम होगा, यानी इसमें और एक बातें हो सकती है कि अगला दूसरा हॉल टिकट बाद में जनरेट करेगा, बाद में दूसरा एग्ज़ाम दूसरे डेट पर लिया जाएगा, या उसी सेंटर पे हो सकता है या दूसरे भी सेंटर पे हो सकती है, जिसमें कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का एग्ज़ाम हो सकता है। तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ सेंटर का भी नाम दिया हुआ है कि कहाँ पर सीबीटी एग्ज़ाम होगी। तो यहाँ देखिए इसमें कहा गया है, इंस्ट्रक्शंस दिया है। यहाँ कहा गया कहा गया है कि कैंडिडेट रिपोर्टिंग, यानी कैंडिडेट को रिपोर्टिंग करना है 90 minutes before exam start time, यानी जब एग्ज़ाम स्टार्ट होगी उससे 90 मिनट पहले, यानी डेढ़ घंटा पहले, यानी 9 बजे यदि एग्ज़ाम हो रही है तो उससे 90 मिनट पहले आप एग्ज़ाम सेंटर में परीक्षार्थी पहुंच जाएं। और गेट क्लोजिंग टाइम दिया है, गेट बंद होने का अंतिम समय है 15 minute before exam start time, यानी एग्ज़ाम स्टार्ट होगी 9 बजे तो उससे पहले यानी पौने नौ बजे गेट बंद कर दी जाएगी। अतः जो भी विद्यार्थी इसमें परीक्षा देना चाह रहे हैं वे 90 मिनट पहले यानी डेढ़ घंटा पहले एग्ज़ाम सेंटर में ज़रूर पहुँचे। और इसमें ये कह रहा है admit card must be presented for verification along with original, ये ओरिजिनल एडमिट कार्ड आपको ले जाना होगा, नॉट फोटो कॉपी और स्कैन कॉपी। तो जो एडमिट कार्ड है तो ये स्कैन कॉपी मत ले जाइए और फोटो कॉपी मत ले जाइए, ये ओरिजिनल कॉपी एडमिट कार्ड आपको ले जाना है। और valid issued photo identity card, जैसे आइडेंटिटी कार्ड में आधार कार्ड ले जाना है जिसमें कि फोटोग्राफ लगा हो आपका आधार कार्ड में, या पैन कार्ड होना चाहिए, या पासपोर्ट होना चाहिए, या ड्राइविंग लाइसेंस, या वोटर आईडी कार्ड, या आपके पास ID issued by enrolling ITI और एनएसटीआई और एस्टैब्लिशमेंट, यानी या तो आपके पास आईटीआई का का आपका आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए, या एनएसटीआई में जो पढ़ते हैं उनका, या एस्टैब्लिशमेंट के द्वारा। तो कह रहा है कि candidate arriving after gate closing time will not be allowed, यानी जब गेट बंद हो जाएगी उसके बाद में आपको उसमें घुसने नहीं दिया जाएगा।
कह रहा है कि no bio break is permitted during the examination, no request for change in examination centre और shift will be considered under any circumstances, यानी किसी भी परिस्थिति में एग्जाम सेंटर चेंज नहीं किया जाएगा या उसमें कोई शिफ्ट में कोई चेंज नहीं किया जाएगा। Of books, notes, geometry, pencil box, plastic pouch, scale, log table, writing pad, eraser, cardboard, electronic devices, watch यानी घड़ी, wrist watch, wallet, goggles, handbags, mobile phones, earphones, microphones, camera, headphones, pen drives, pager, Bluetooth devices, calculator, debit card, credit card, electronic pen, scanners, water bottle, food and beverage यानी खाने पीने की इत्यादि आपको कुछ वहाँ सेंटर पर ले जाने नहीं दिया जाएगा। तो आप जो candidates will be allowed to carry only for the following items with them into the examination venue, यानी परीक्षार्थी परीक्षा भवन में निम्नलिखित चीज़ों को लेके जाएं, जैस, जैसे कि admit card and ID card, admit card और आईडी कार्ड लेके जाएं, wearing surgical mask, surgical mask लेके जाएं, और ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल जो कि ट्रांसपेरेंट हो वाटर बोतल उसको लेके जाएं, हैंड सैनिटाइजर 50 एम एल का बोतल और ट्रांसपेरेंट बॉल पेन इत्यादि लेके जाएं। और कोविड नाइन्टीन का पालन करें, जिसमें कि मास्क आपको कंपलसरी पहन लेके जाना और थर्मल स्कैनिंग गेट पर किया जाएगा। और the candidates shall be sanitize their hands before entering the exam hall, और एग्जाम हॉल में जाने से पहले आपके हाथों को सैनिटाइज किया जाएगा। और the candidate should maintain social distancing and should avoid crowding in the exam venue, और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। तो आप सभी जो परीक्षार्थी परीक्षार्थी हैं, तो यदि किसी का केवल हॉल टिकट में थ्योरी पेपर का एग्ज़ाम लिखा हुआ है तो थ्योरी पेपर का आप लोग पढ़ के एग्ज़ाम उस दिन दे दें, और बाकी सब्जेक्ट का हॉल टिकट या तिथि बाद में मुझे लगता है कि ये एनसीवीटी बोर्ड के द्वारा आप लोग को दिया जाएगा। अतः ये वीडियो यहीं समाप्त कर रहे हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल ITI icon को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।